हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मसाला सेमिया की रेसिपी। इस तरीके से सेवियाँ बनाएंगे तो बच्चों को बहुत अच्छी लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। मसाला सेमिया बनाने के लिए मैंने यहाँ 150 ग्राम्स भुनी हुई सेवियाँ ली हैं। अगर आप नॉर्मल सेवियाँ ले रहे हैं तो उसे कढ़ाई में डाल के लो फ्लेम पे भून सकते हैं। भुनी हुई सेवियाँ से ये रेसिपी काफ़ी जल्दी बन जाएगी। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली थी जिसे नॉर्मल पीसेस में कट कर लिया है। आठ से दस कड़ी पत्ते लिए हैं यहाँ मैंने। एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च को मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया है। यहाँ मैंने एक मीडियम साइज़ की गाजर को भी बिल्कुल बारीक काट लिया है। यहाँ मैंने दो हरी मिर्च ली है जिसे बीच में से कट कर लिया है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं जिसे नॉर्मल पीसेस में कट कर लिया है। यहाँ मैंने आधी कटोरी मटर ली है। अब इन सारी चीज़ों को आप साइड में रख दें और कढ़ाई गैस पर रख दें। कढ़ाई में मैं डाल दूंगी दो से तीन चम्मच ऑयल। तेल जब गर्म हो जाएगा तब मैं उसमें डाल दूंगी एक छोटी चम्मच जीरा। अब डाल देंगे एक छोटी चम्मच राई, इसे सरसों भी बोलते हैं। अब इसमें डाल दीजिए हरी मिर्च। अब इसमें डाल दीजिए आठ से दस कड़ी पत्ते। बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है कड़ी पत्ते का। लो फ्लेम पे इसे एक मिनट के लिए भून लीजिए। अब मैं इसमें डाल दूंगी प्याज। सब्जियां डालते वक्त आपको गैस लो फ्लेम ही रखनी है। प्याज डालने के बाद उसे मिक्स कर लीजिए। प्याज को आपको यहाँ ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा कलर चेंज आने तक ही फ्राई कर लीजिए। अब मैं इसमें डाल दूंगी टमाटर। टमाटर डालने के बाद आप उसे भी मिक्स कर लीजिए। टमाटरों को हमें यहाँ दो से तीन मिनट के लिए पकाना है ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाएं। गैस यहाँ आप लो से मीडियम फ्लेम रख सकते हैं। अब मैं इसमें डाल दूंगी आधी छोटी चम्मच नमक, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। अब मैं इसमें डाल दूंगी मैगी मसाला। जो मार्केट में मैगी मसाला का पैकेट मिलता है ना, आप उसे डाल सकते हैं। उससे बहुत ही टेस्टी सेवियां बनती हैं। बच्चों के लिए आप मैगी की जगह सेवियां बनाएं और उसमें मैगी मसाला डाल दें, उन्हें ज़रूर पसंद आएगी। अब इसे मिक्स कर लीजिए। इन सारे मसालों को प्याज और टमाटर में मिक्स कर लीजिए। दो से तीन मिनट के लिए भून लीजिए ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। टमाटर यहाँ सॉफ्ट हो चुके हैं। अब मैं इसमें डाल दूंगी हरी सब्जियां। तो सबसे पहले मैं यहाँ डाल दूंगी शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। शिमला मिर्च डालने के बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी गाजर बारीक कटी हुई। गाजर डालने के बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी आधी कटोरी मटर। आप चाहें तो अपनी कोई भी मन पसंदीदा सब्जियां इसमें डाल सकते हैं, ये बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब इन सारी सब्जियों को मिक्स कर लीजिए और दो से तीन मिनट के लिए इन्हें फ्राई कर लीजिए। सब्जियों को हल्का सा पकाने के बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी सेवियां।
मैंने यहाँ पहले से ही भुनी हुई सेवियाँ ली थी, आप मार्केट से भुनी हुई सेवियाँ का पैकेट खरीद सकते हैं। अगर आपके पास भुनी हुई सेवियाँ नहीं हैं तो आप कढ़ाई में एक चम्मच घी डालकर उन्हें भून सकते हैं। सेवियाँ को अच्छे से एक मिनट के लिए मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल दूंगी डेढ़ कप पानी। मैंने यहाँ आधा कप सेवियाँ ली थी तो मैं यहाँ डेढ़ कप पानी डाल दूंगी। पानी डालने के बाद इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। अब हम इसे चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे ढक कर रख देंगे पकने के लिए। चार से पाँच मिनट होने के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। देखिए सेवियाँ में अभी थोड़ा सा पानी बचा हुआ है तो इसे हम थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। आप इसे ढक कर रख दीजिए तीन से चार मिनट के लिए। तीन से चार मिनट होने के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। सबसे पहले आप हल्के हाथों से इसे साइड से ऐसे मिक्स कर लीजिए। देखिए अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है और बिल्कुल खिली हुई सेवियां बनी हैं। अब मैं गैस ऑफ कर दूंगी और सेवियां हमारी रेडी हो चुकी हैं। इस तरीके से मसाला सेवियां बनाएंगे तो बिल्कुल खिली हुई सेवियां बनेंगी। तो चलिए मसाला सेवियों को सर्व कर लेते हैं। मसाला सेवियां को आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। अगर आप ब्रेकफास्ट में कुछ अलग ट्राई करना चाहते हैं तो मसाला सेवियां ज़रूर बनाएं। बच्चों के लिए ज़रूर बनाएं क्योंकि इसमें हमने बहुत सारी सब्जियां डाली हैं। इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए अब मैं इसके ऊपर से डाल दूंगी टोमेटो केचप। मसाला सेमिया को अगर आप टोमेटो केचप के साथ खाएंगे तो ये और भी टेस्टी लगेंगी। फ्रेंड्स, मसाला सेवियां ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि कोई भी लेटेस्ट वीडियो मिस ना हो। मसाला सेवियां आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।